नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे दिल्ली पुलिस का एडब्ल्यूओ और टीपीओ का पेपर, ठीक है। ये पेपर भाई साहब इतने अच्छे पूछे गए हैं कि सीजीएल का लेवल क्या होगा, ठीक है। हर शिफ्ट में कम से कम दो से तीन सवाल बहुत अच्छे हैं, तो कुल मिलाकर आपके बारह से, यानी कि छः शिफ्ट हुई थी तो बारह से बीस के बीच बहुत अच्छे सवाल होंगे, ठीक है। तो आप लोग तैयार रहिए, पेन कॉपी लेके जो भी अच्छा सवाल हो उसको नोट डाउन कीजिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। देखो बयालीस सेंटीमीटर व्यास और 20 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। शंकु का टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, pi R L, pi R L plus R होता है। समझ गए बात को, यानी कि 11 की डिविजिबिलिटी देखते तो आपको केवल एक ही आंसर मिलता, ठीक है। अब समझ गए होगे। तो यहाँ से देखो, अगर रेडियस हमको 21 सेंटीमीटर पता हो और हमारी हाइट 20 हो तो एल कितना हो जाएगा, पाइथागोरस से उनतीस सेंटीमीटर हो जाएगा। आप चित्र बना के, आप छोटे बच्चे नहीं हो, प्रीवियस ईयर देखने आए हो तो आपको सब पता होगा कि यहाँ से क्या निकालना क्या नहीं। तो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात हो गई, आर की वैल्यू इक्कीस हो गई, एल प्लस आर, यानी कि एल प्लस आर करेंगे तो देखो नौ एक दस की जीरो हो गया, हासिल लगा एक तीन दो पाँच पचास हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर गुणा हो जाएगा पचास। तो सात तिया इक्कीस हो गया, बाईस तिया छियासठ हो गया, छियासठ गुणे पचास करेंगे जीरो पाँच चक्का तीस और तैंतीस सौ आंसर। अगला सवाल, तो यहाँ से देखो टेन की पावर टू एक्स, यहाँ से देखो इसको क्या लिख सकते थे, वन अपॉन टेन की पावर एक्स बराबर एक बटे तीन लिख सकते थे, यानी कि टेन की पावर एक्स बराबर हम लिख सकते थे तीन, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। अब हमको इसका होल स्क्वायर करना था तो इसका होल स्क्वायर करेंगे तो टेन की पावर टू एक्स बराबर तीन का नौ। अगला सवाल, तो यहाँ से देखो ये लिखा हुआ ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर और नीचे लिखा हुआ ए प्लस का बी। अगर फार्मूला लिखेंगे ए माइनस का बी हो गया, ए प्लस का बी हो गया, अपॉन में ए प्लस का बी हो गया, ये इससे कैंसिल आउट, तो हमको क्या निकालना था, केवल ए माइनस का बी, यानी कि दो दशमलव जीरो पाँच माइनस का तीन दशमलव दो तीन हो गया, यानी कि यहाँ से घटाएंगे तेरह से पाँच गया आठ, एक बचा तीन से दो गया एक, वो भी माइनस का आंसर आ गया। अगला सवाल, जब किसी वस्तु के मूल्य में बीस परसेंट की कमी की गई तो उसकी बिक्री में अस्सी परसेंट की वृद्धि हुई, आय पर उसका शुद्ध प्रभाव कितना हुआ। ये देखो प्रोडक्ट वाले सवाल होते हैं। प्रोडक्ट वाले सवाल क्या होते हैं, जो चीज एक दी जाए दूसरी पर निर्भर हो। अब यहाँ देखो मूल्य और बिक्री, यानी कि जो चीज का किसी का प्राइस और उसकी डिमांड कितनी है वो उस पर एक दूसरे पर डिपेंड होंगे। तो यहाँ से डायरेक्ट लिखेंगे बीस परसेंट और फिर वृद्धि हुई प्लस का अस्सी, माइनस हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस होता है, बीस गुणे अस्सी बटे सौ हो जाएगा। यहाँ से इसका डिफरेंस करेंगे तो साठ हो गया, माइनस का ये जीरो कैंसिल आउट, आठ दूनी सोलह हो गया, यानी कि चवालीस परसेंट की क्या हो गई, वृद्धि हो गई। अगला सवाल, यहाँ से देखो इसका मध्यानुपाती निकालना है, यानी कि दो संख्याओं का अगर मध्यानुपाती निकालना हो तो रूट ए बी होगा। तो यहाँ से देखो तीन सौ इकसठ।
गुणे एक सौ चवालीस। तो ये किसका स्क्वायर होता है, उन्नीस का, ये बारह का, तो बारह ने में कितना एक सौ आठ हो गया। देखो आठ दो जगह हो गया, बारह एकम बारह हो गया और बारह और दस बाईस। अगला सवाल, एक समबाहु त्रिभुज का आधार इतना है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा, कै गुना हो रहा था, दो चौकू आठ, चार चौकू सोलह आंसर। हमने बताया था जब साइड दो हो तो एरिया रूट थ्री, अब यहाँ पर आठ हो गई तो कै गुना होगा, चार गुना हो गया, तो इसी का स्क्वायर रूट थ्री से चिपका देते हैं, आंसर आ जाता है। बाकी फार्मूला सभी को पता होगा, root three by four A square होता है। यहाँ पर क्या रखेंगे, चौंसठ हो जाएगा, यानी कि सोलह रूट थ्री आंसर। अगला सवाल, अब यहाँ से देखो इसको क्या करना है, डायरेक्ट कैलकुलेशन करनी है। यहाँ से देखो इस तरीके से लिख सकते थे ना, ये लिख के दिखा रहे हैं, ये लिखना नहीं होता, नहीं तो फिर पेपर में करने जाओ तो ये लिख के देखो जाके, नहीं भैया इस तरीके से लिख सकते ना, ये ब्रैकेट में और कर लो क्योंकि इसके सामने क्या है, माइनस का है, फिर दिक्कत में आ जाओगे, इसलिए कह रहे हैं। ठीक है, प्लस का चार प्लस का पच्चीस बटे तीन लिख सकते हैं, समझ गए हो बात। यानी कि यहाँ से अगर करेंगे तो पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस से छः घटा देंगे, उन्नीस से छः आएगा तो तेरह बचेगा, प्लस का तीन बटे चार प्लस का पच्चीस बटे तीन और फिर माइनस का चार बटे पाँच हो गया। यहाँ से एलसीएम लेंगे पाँच चार तीन, यानी कि एलसीएम आ जाएगा कितना साठ। यहाँ पर गुणा करेंगे तो पंद्रह हो जाएगा, यहाँ पर साठ बनाएंगे तो बीस हो जाएगा, यहाँ पर बनाएंगे तो देखो बारह पंजे साठ, बारह का गुणा हो जाएगा। इधर भी अगर साठ बनाते तो ऊपर साठ का गुणा करना पड़ता है, यानी कि यहाँ से करेंगे सात सौ अस्सी प्लस का पैंतालीस प्लस का पच्चीस दूनी पचास पाँच सौ माइनस का बारह चौक अड़तालीस हो गया, बटे करेंगे कितना साठ हो जाएगा, कोई समस्या किसी प्रकार की नहीं होगी। तो यहाँ से देखो ये माइनस का तीन हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ेंगे सात पाँच बारह सौ अस्सी माइनस का तीन बटे हो जाएगा साठ, यानी कि यहाँ से बारह सौ सतहत्तर बटे साठ आंसर आ जाएगा। सिंपल था। अगला सवाल करते हैं। अब यहाँ से देखो बताना है कंपनी निम्नलिखित ऑफर करती है, ग्राहक के लिए कौन सी छूट होती है, इससे जिससे ज़्यादा जितनी छूट मिल जाए। तो देखो इनका सम देखो पच्चीस पाँच तीस बीस दस तीस बाईस आठ तीस हो गया। अब यहाँ से तीस से डिपेंड नहीं करता है। अब देखो हम अगर फार्मूला लिखते हैं एक्स प्लस वाई एकल छूट का, तो ये होता है, यानी कि ये वैल्यू जिसमें छोटी होगी वही ग्राहक के लिए फायदा होगा। जैसे मान लो अगर तीस माइनस का पाँच करते तो ग्राहक को छूट कितनी मिलती, पच्चीस मिलती। यहाँ से अगर तीस माइनस का छः करते तो ग्राहक को छूट कितनी मिलती, चौबीस परसेंट मिलती। अगर मान लो तीस माइनस आठ करते तो ग्राहक को छूट बाईस परसेंट मिलती। तो ग्राहक को तो छूट ये चाहिए ना, यानी कि जितना कम होगा उतना ही फायदा होगा। तो हम केवल इसकी वैल्यू निकालते हैं, यानी कि पच्चीस गुणे पाँच बटे सौ, बीस गुणे दस बटे सौ और बाईस गुणे आठ बटे सौ। समझ गए होगे बात को मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो यहाँ से पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस वन पॉइंट टू फाइव हो गया, यहाँ से करेंगे तो ये दो आ गया, यहाँ से करेंगे आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, एक सत्रह हो गया, यानी कि एक दशमलव सात छः आ गया। सबसे छोटा ये वाला है, यानी कि आंसर हमारा फर्स्ट होगा। समझ गए होगे, पूरी कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं होती है, आपको केवल दिमाग में करना था। आपको पता लग गया योग बराबर हो रहा, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस करते और यहाँ से कट जाता तो दो आ जाता, यहाँ से बाईस अट्ठे एक सौ छिहत्तर करते, ये पॉइंट लगता, बस इतना लिखना होता, आपका आंसर आ जाता। अगला सवाल करते हैं।
अब यहाँ से देखो ये सवाल जिसने भाई बेसिक से अगर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री वगैरह पढ़ी होगी तो अच्छे से कर लेगा, नहीं तो क्या करना तो पड़ेगा ही। अब यहाँ से देखो अगर यहाँ पर एक इस तरीके से बना लो पहले ग्राफ, ठीक है, यहाँ पर तो ये जीरो हो गया। अगर मान लो इसमें y बराबर जीरो रखा, y बराबर क्या रखा, जीरो पुट किया, तो यहाँ से टू एक्स बराबर माइनस का आठ, यानी x बराबर कितना आ जाएगा, माइनस का चार आ जाएगा। इस तरीके से बना लो, यहाँ पर की जरूरत पड़ेगी आप लोगों को। यहाँ पर लिखो x और y, ठीक है। अब यहाँ पर देखो जब हमने y बराबर जीरो रखा, x बराबर माइनस का चार आ गया, समझे रहे ना। अगर मान लो इसमें भी वही करते, y बराबर जीरो रखते तो एट एक्स बराबर ट्वेंटी फोर, तो x बराबर कितना आ जाता, तीन आ जाता, यानी कि y बराबर जीरो। जब y बराबर जीरो तो x बराबर तीन आया, एक तो कंडीशन ये बन गई। अब दूसरी कंडीशन में इसमें पुट कर दो क्या, x बराबर जीरो, x बराबर जीरो किया तो y बराबर आठ आ जाएगा, y बराबर कितना आ जाएगा, आठ। जब x बराबर जीरो है तो y बराबर आठ आ गया। फिर इसमें भी पुट करते हैं इसी तरीके से, x बराबर जीरो किया तो y बराबर, x बराबर जीरो किया तो y बराबर कितना आ गया, आठ आ गया, यानी कि यहाँ से x बराबर जीरो तो यहाँ से भी y बराबर आठ आ गया। अब यहाँ से हम बना लेते हैं एक बढ़िया सा ग्राफ में, देखते हैं कहाँ कहाँ पर कौन सा पॉइंट आता है, उसी तरीके से हम इसका सोल्यूशन करेंगे। भाई अच्छा सवाल होते हैं, अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो ये सवाल ऐसा नहीं करने लायक नहीं, आप लोग कर सकते हैं अच्छे से। तो देखो यहाँ से y बराबर जीरो था, ये तो दिया हुआ था, यानी कि वो लाइन ऐसे कुछ रही होगी, भाई y बराबर जीरो है तो लाइन ऐसे कुछ रही होगी। यहाँ से देखो पॉइंट लिख लो कहाँ तक जा रहा है, मैक्सिमम आठ तक, वो भी प्लस वाले, माइनस वाले में ऐसे कर लो, ये हो गया। फिर यहाँ से देखो यहाँ पर एक दो तीन चार, फिर देखो आठ में प्लस तक जा रहा बाई में, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी कि अगर x ये लिखते पहला पॉइंट तो y बराबर जीरो माइनस चार, माइनस चार यहाँ पर मिलता है x में, तो ये हो गया क्या, चार माइनस चार कामा जीरो, समझे रहना बात को। फिर तीन कामा जीरो, यानी कि तीन x का मिल रहा है, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा तीन कामा जीरो, बहुत बढ़िया बात है। यानी कि एक लाइन तुम्हारी खिंच चुकी है, वो बिल्कुल ऐसी स्ट्रेट लाइन खींच रही है, ठीक है, समझ गए होगे बात को। फिर देखो यहाँ से जीरो हो गया x बराबर, और फिर y बराबर आठ आ गया, यानी कि वो यहाँ पर टॉप पे मिला होगा जाके यहाँ पर, समझ गए होगे बात। फिर देखो फिर वही दूसरी कंडीशन हो गया, यानी कि इनको अगर मिलाते हैं तो इस तरीके से मिलेगा जाके, इस पर मिलेगा, ये यहाँ से मिलाएंगे तो तीन वाले पे मिलेगा, यानी कि ये तो पूरा एकदम हाइट हो गई इसकी, हाइट कितनी हो गई, आठ हो गई, ठीक है। बेस कितना हो गया, चार तो यहाँ से यहाँ तक हो गया, और ये कितना हो गया, तीन हो गया, यानी कि अगर लिखेंगे तो एक बटे दो, बेस बेस कितना है, सात है, हाइट कितनी है, आठ है, दो चौकू आठ, यानी कि सात चौक अट्ठाईस, आंसर आ गया। अगला सवाल, एक दुकानदार अपने माल को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, लेकिन वह गलत वजन का उपयोग करता है, जिससे वह खरीदते समय 10% और बेचते समय 15% की बेईमानी करता है। उसके लाभ या हानि का कुल प्रतिशत क्या होगा? देखो मान लो सौ रुपए की चीज़ थी, खरीदते समय 10% की बेईमानी की, यानी कि वो नब्बे की खरीद के लाया, बेचते समय 15% यानी कि 115 को उसने बेच दी। तो यहाँ से देखो फायदा कितना लिया, पाँच ग्यारह से नौ गया दो हो गया, बटा कर देंगे क्या नब्बे, क्योंकि उसने अपने पास से तो नब्बे ही दिए थे, जीरो से जीरो यानी कि दो सौ पचास बटे नौ हो गया। यहाँ से करेंगे नौ दूनी अठारह, यानी कि ये तो जा चुका है और ये भी जा चुका है, क्योंकि तुमको दिख रहा है बिल्कुल पॉइंट में आंसर आएगा। तो नौ दूनी अठारह किया, सात बचा, नौ अट्ठे बहत्तर तो होगा नहीं, नौ सत्ते तिरसठ, यानी कि आंसर आ गया twenty seven point seven percent. अगला सवाल करते हैं। एक निश्चित धनराशि के लिए दो वर्ष के बाद 18% प्रतिवर्ष की दर के साधारण ब्याज की दर से प्राप्त मिश्रधन उसी धनराशि पर उसी दर पर 10 वर्षों के लिए प्राप्त साधारण ब्याज से 1100 कम है। तो देखो पहली कंडीशन में अगर मूलधन 100 होता तो तुम्हारा मिश्रधन कितना बनता, ब्याज तो 36 हो गया, यानी कि मिश्रधन बनता 136। दूसरी कंडीशन में 10 वर्ष के लिए कह रहा था, रेट पहले वाली सेम थी, यानी कि यहाँ से अगर 100 पे ब्याज निकालते तो 180 रुपया ब्याज मिलता। तो इन दोनों में डिफरेंस कितना है यही तो हमसे निकालना था। 10 से 6 गया 4 हो गया, 7 से 3 गया 4 हो गया, यानी कि इसी 44 की वैल्यू 1100 दी गई थी धनराशि, यानी कि 100 की वैल्यू निकालनी थी, यानी 1100 बटे चवालीस गुणे सौ हो गया, ग्यारह चौक चवालीस यानी कि 2500 आंसर आ गया। अगला सवाल, दो वर्ष पूर्व एक शहर की जनसंख्या इतनी थी, पहले वर्ष की जनसंख्या में चार परसेंट की वृद्धि हुई और दूसरे वर्ष में चार परसेंट की कमी हुई, वर्तमान जनसंख्या ज्ञात कीजिए। तो देखो यहाँ से डायरेक्ट लिख सकते हैं, चार की वृद्धि हुई चार की कमी, यानी कि हमारे पास चार स्क्वायर बटे सौ, यानी कि इतने की हानि होगी, यानी कि चार चौकू सोलह हो गया, यानी कि चार चौकू सोलह का मतलब पॉइंट वन सिक्स हो जाएगा। समझ रहे होगे बात को, नहीं समझ रहे तो देखो चार की वृद्धि हुई चार की कमी हुई, प्लस माइनस माइनस हो गया, चार गुणे चार बटे सौ हो जाता है, ये तो कैंसिल आउट हो जाता है, यानी कि पॉइंट वन सिक्स परसेंट हो गई टोटल कमी तुम्हारे पास। यानी कि सौ से अगर सोलह कम करेंगे तो सौ, सौ से पूरा एक कम कर दो, नाइन्टी नाइन बन गया, और फिर देखो सोलह और कम कर देंगे तो पॉइंट का एट फोर हो गया। तो यहाँ से इतना परसेंट हमें निकालना था किसका, पंद्रह छः दो पाँच डबल जीरो का, यानी कि ये दो जीरो चले गए यहाँ से। अब यहाँ से गुणा करते तो बन नहीं रहा होगा, यानी कि हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते थे, ऑप्शन भी देख लो बिल्कुल एकदम नज़दीक दिए थे, हंड्रेड माइनस का पॉइंट वन सिक्स लिख सकते थे। समझ रहे हो ना बात को क्या कह रहा हूँ। तो यहाँ से तो ये पूरा बन गया पंद्रह छः दो पाँच डबल जीरो माइनस का सोलह का गुणा करेंगे, सोलह पंजे अस्सी, यहाँ से लगा आठ हो गया, सोलह दूनी बत्तीस सौ आठ चालीस हो गया, यहाँ से लगा चार, सोलह छक्का छियानवे और चार सौ हो गया, यहाँ से लगा दस हो गया, सोलह पंजे अस्सी, अस्सी और दस कितना हो गया नब्बे हो गया, यहाँ से लगा नौ, सोलह एकम सोलह, सोलह और नौ, नौ छः कितना होता है पंद्रह होता है, ठीक है पच्चीस हो गया। अब पॉइंट आ जाएगा दो के बाद, दो के बाद यहाँ पॉइंट लगा दो, तो यहाँ से देखो पूरा पूरा पच्चीस सौ जा रहा है ना, तो इतना आंसर आ जाएगा। सिंपल सी बात थी, आंसर आ गया, ठीक है, अच्छा था सवाल। अगला सवाल करते हैं। ए बी सी सभी मिलकर एक कार्य को 20 दिनों में कर सकते हैं, जिसमें बी उस कार्य को करने में ए और सी द्वारा मिलकर उस कार्य को पूरा करने में लिए गए समय से चार गुना अधिक समय लेता है, तथा सी उस कार्य को करने में ए और बी द्वारा मिलकर उस कार्य को पूरा करने में लिए गए समय से तीन गुना समय लेता है। बी अकेला उस कार्य को कितने दिनों में कर सकता है? तो यहाँ से देखो बी उस कार्य को करने में ए प्लस सी चार गुना, ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। ये किसका समय का रेशियो है, ध्यान रखना। फिर कह रहा था सी ए प्लस बी तीन गुना कह रहा था। अब यहाँ से देखो टोटल अगर यहाँ से अगर देखें तो समय तो बराबर रखना चाहिए था, यानी कि यहाँ पर तो पाँच समय लग रहा है, यहाँ पर चार समय लग रहा है, लेकिन बराबर लगना चाहिए था, यानी कि इसमें पाँच का गुणा होगा, इसमें चार का गुणा होगा, यानी कि चार चौकू सोलह, चार एकम चार हो गया, पाँच तीन पंद्रह, पाँच एकम पाँच हो गया। अब यहाँ से बात समझो, अगर इनकी इफिशियंसी निकालते, इनकी इफिशियंसी निकालते तो बी की इफिशियंसी, ये तो देखो समय का रेशियो हो गया, समय का अपोजिट इफिशियंसी का होता है, यानी कि चार और सोलह हो जाएगी इफिशियंसी, इनकी पाँच और पंद्रह हो जाएगी। तो हमें सी की पता लग गई, बी की पता लग गई, अब बताओ किसकी रह गई, ए की रह गई, यानी कि यहाँ से निकाल लें, यानी कि सी की जब पाँच है तो ए की कितनी होगी, ग्यारह होगी। यानी कि तीनों को मिलाकर, तीनों को मिलाकर अगर बीस एफिशिएंसी है तो टोटल काम कितने दिन में हो रहा था, बीस दिन में हो रहा था, तो गुणे बीस कर देंगे। बी अकेला उस कार्य को कितने दिनों में करेगा, तो चार का भाग कर देंगे, यानी कि यहाँ से चार पंजे बीस हो गया, बीस पंजे सौ दिन, आंसर आ गया। अगला सवाल ये देखो, ये तो काफ़ी आसान सवाल था, हर शिफ्ट में दो तीन सवाल पूछे गए अच्छे, बाकी ये को इतना कुछ टफ पूछा गया, इतना टफ भी नहीं था, लेकिन हाँ कुछ सवाल इतने टफ थे कि <laughs> धुआं उड़ जाएंगे भाई, क्या करें, करना पड़ेगा। तो देखो ए बराबर बी बराबर कितना दिया था, एक्स, ये भी हो गया, ये भी एक्स हो गया, सी बराबर छत्तीस दे दिया है और डी बराबर चौदह दे दिया, ठीक है। यानी कि हमको पता है, क्या पता है कि मल्टीपल कितना एक्स और फिर इंटू टू एक्स बराबर छत्तीस गुणे और छत्तीस और चौदह कितना हो गया, पचास हो गया, यानी कि यहाँ से करेंगे ये पच्चीस हो गया, यानी कि दोनों तरफ रूट लेंगे तो x बराबर छः गुणे पाँच आ जाएगा, यानी x बराबर कितना आ गया, तीस आ गया। बस यही तो निकालना था। अगला सवाल, एक बर्तन खोखले अर्धगोलाकार के आकार का है जिस पर एक खोखला बेलन बना है। अर्धगोले का व्यास चौदह सेंटीमीटर है और बर्तन की कुल ऊंचाई तेरह सेंटीमीटर है। बर्तन का अंतःपृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? तो देखो खोखला अर्धगोलाकार है, ठीक है, एक बेलन और है।
अर्धगोले का व्यास दिया गया था चौदह, यानी कि रेडियस कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी किसकी, अर्धगोले के, यानी कि यहाँ से ये हो गई सात, यानी कि ये हाइट भी कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी। कुल ऊंचाई दी गई थी तेरह, तो बेलन की ऊंचाई कितनी हो जाएगी, बेलन की ऊंचाई यहाँ से तेरह से सात घटा देंगे छः हो गई, रेडियस तो बेलन की सेम हो जाएगी। अब यहाँ से देखो अगर हम इसका निकालते तो four pi r square total होता है, टू पाई आर आ जाता प्लस का, और इसका निकालते अगर सरफेस एरिया तो क्या हो जाता, टू पाई आर एच हो जाता, कितना टू पाई आर एच होता था, यहाँ पर तो स्क्वायर होगा फिर, ठीक है। यहाँ से टू पाई अगर कॉमन ले लो, टू पाई आर कॉमन ले लो, दो गुणे बाईस बटे सात, आर अगर कॉमन लेंगे, आर कितनी है सात है, एक आर अंदर बची है, एच यानी कि हाइट किसकी लेनी है हमको, बेलन की लेनी है, ये ध्यान रखना। तो यहाँ से सात से सात कैंसिल आउट हो गया, बाईस दूनी चवालीस हो गया, सात छः तेरह हो गया, तेरह चौकू बावन हो गया, तेरह चौकू बावन और बावन और पाँच कितना हो जाएगा सत्तावन आंसर। अगला सवाल, पी और क्यू मिलकर किसी कार्य को चार दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि अकेले पी उस कार्य को बारह दिनों में पूरा कर सकता है तो अकेले क्यू उस कार्य को पूरा करने के लिए आवश्यक दिनों की संख्या क्या होगी। तो देखो दोनों का गुणा कर दो और बारह से चार घटा दो, चार दूनी आठ हो गया, दो छक्के बारह आंसर आ गया। अब यहाँ से देखो ये क्या हुआ, प्रैक्टिस की बात हो गई, प्रैक्टिस किया इसलिए इतनी जल्दी कर लिया, नहीं तो क्या पी प्लस क्यू करते चार लिखते और पी का लिखते कितना बारह लिखते, इनका एलसीएम ले लो अड़तालीस, तो यहाँ से देखो इफिशियंसी बारह आ जाती, इसकी चार आ जाती, यानी कि ये चार हो गया। तो बारह से चार घटाओगे ना तभी तो क्यू की आ जाएगी आठ, तो वही तो यहाँ से डायरेक्ट लिख लिया बस, बारह गुणे चार गया, दोनों का डिफरेंस कर लिया, बारह से चार गया आठ हो गया, चार दूनी आठ, दो छक्के बारह आंसर। तो ये होती है प्रैक्टिस, ठीक है। अगला सवाल करते हैं। तो यहाँ से देखो इसको इससे डिवाइड करना था, यानी कि ये परसेंटेज से परसेंटेज तो चला गया, किसी प्रकार की कोई समस्या तो नहीं, यानी कि ये जो जीरो है ये जीरो भी चला गया होगा, यानी कि बचा कितना, जेड गुणे इक्कीस गुणे इक्कीस बटे सत्रह गुणे सत्रह बराबर three zero five zero upon बचा कितना, जेड बचा है। समझ गए बात को, बिल्कुल समझ गए होगे। यानी कि यहाँ से अगर लिखेंगे तो Z square, Z square mall बना हुआ है कानपुर में, बहुत फेमस मॉल है, three zero five zero into seventeen का स्क्वायर अपॉन ट्वेंटी वन का स्क्वायर हो गया। अब तुम समझ गए होगे रूट लेना है, यानी कि कुल खेल किस पर करना है, इस पर करना है, यानी कि यहाँ से अगर 25 हम निकालते तो निकल जाता है, बिल्कुल निकलता है, यानी कि इसको लिख सकते थे 25, 25 एकम 25, 5 बचा, फिर 25 दूनी 50, फिर 5 बच गया, फिर 25 दूनी 50 हो गया। समझ गए बात को। यानी कि यहाँ से देखो वन टू टू बचा है, यानी कि अगर ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस होता है तो लगभग मान के कर लें, इसको एक सौ इक्कीस मान के कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो दोनों तरफ रूट लिया तो जेड बराबर आ जाएगा सत्रह बटे इक्कीस गुणे पाँच गुणे ग्यारह हो गया। समझ गए, सत्रह अपना पचासी हो गया। अब यहाँ से करेंगे इसका गुणा ग्यारह का, तो पाँच आठ पाँच तेरह तीन, हाथ से लगा एक नौ हो गया, बटे हो गया।
इक्कीस चौक कितना होता है, चौरासी होता है। बस आंसर आ गया हमारा, ठीक है। अब थोड़ा बहुत कैलकुलेशन में दिमाग लगाना ही पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा, ये एग्जैक्ट निकाल लोगे, कैसे भी नहीं निकाल पाओगे। अगला सवाल करते हैं। एक पुलिसकर्मी एक चोर का उससे 1800 मीटर आगे पीछा करता है, ठीक है। यदि पुलिसकर्मी और चोर क्रम से 12 किलोमीटर प्रति घंटा 9 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ते हैं तो पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने से पहले चोर स्पॉटिंग पॉइंट से आगे कितनी दूरी तय करेगा। अब यहाँ से देखो, पुलिसकर्मी था और तुम्हारा चोर था, अगर इनका स्पीड का रेशियो देखें तो 12 और 9 हो गया। अगर डिस्टेंस का रेशियो निकले तो वो भी तो सेम होगा, क्योंकि सेम समय में जो हो रहा डिस्टेंस जा रही है, यानी कि समय पहले तो डिफरेंस कितना था, तीन का था डिस्टेंस में, यानी कि 1800 हो गया। अब यहाँ से देखो किसका पूछा गया था, पकड़े जाने से पहले चोर स्पॉटिंग पॉइंट से आगे कितनी दूरी तय करेगा, तो चोर कितनी दूरी, नौ, यानी कै गुना हो रहा था, तीन गुना हो रहा था, यानी कि इसका भी तीन गुना, यानी कि चौवन सौ मीटर आंसर। अगला सवाल, एक बल्लेबाज द्वारा क्रिकेट की 10 पारियों में बनाए गए रनों का औसत 43 था, उसे अगली पारी में कितने रन बनाने होंगे ताकि उसके रनों का औसत तीन बढ़ जाए। सिंपल है, बहुत बार बता चुके, ग्यारह तीन तैंतीस, तैंतीस रन और बनाने होंगे, यानी कि तीन तीन छः चार तीन सात, बहुत बार बताया। अगला सवाल, यदि दो वृत्तों की त्रिज्याएं इतनी हैं, अनुप्रस्थ उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की लंबाई इतनी है, तो दोनों केंद्रों के बीच की दूरी क्या होगी। तो देखो उभयनिष्ठ इसकी स्पर्श रेखा होती है, इसकी दूरी होती है under root D square minus का आर वन प्लस का are to का होल स्क्वायर। समझ गए, ये दिया गया था कितना, चौदह, यानी कि यहाँ से स्क्वायर करेंगे चौदह चौदह हम एक सौ छियानवे बराबर कितना हो गया, डी स्क्वायर माइनस का R one R two आठ आठ छः चौदह हो गया, यानी कि ये भी चौदह का स्क्वायर हो गया। यानी कि इधर आता तो दो गुणे चौदह का स्क्वायर बराबर डी स्क्वायर लिख सकते थे, बिल्कुल लिख सकते थे, यानी कि दोनों तरफ रूट लेते तो डी बराबर root two into fourteen answer आ जाता। अगला सवाल करते हैं। अब ये देखो, ये अच्छा सवाल है क्योंकि इस सवाल इस टाइप के सवाल आते नहीं है सीजीएल में, तो इसलिए ये अच्छा सवाल बन जाता है। एक समांतर श्रेणी के पहले छह पदों का योगफल चौवन है, यानी कि छह पदों का योगफल लिखेंगे। योगफल का फार्मूला होता है N by two two A plus का एन माइनस का वन इंटू डी और एस, ठीक है। तो कितने छः पदों का था, तो छः बटे दो, two A N minus one, यानी कि छः से एक जाएगा तो पाँच बचेगा, फाइव डी बराबर कितना चौवन हो गया, यानी कि यहाँ से करेंगे दो तीन छः हो गया, इधर करेंगे तो अठारह हो गया, यानी कि टू ए प्लस का फाइव डी बराबर कितना हो गया, एट्टीन हो गया। अब यहाँ से देखो ये दसवां पद, अगर दसवां पद लिखोगे तो A plus N minus one यानी कि दस से क्या नौ डी बटे, इसी तरीके से तीसवां पद लिखोगे तो उनतीस डी बराबर हो गया ग्यारह बटे इकतीस। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो इकतीस ए।
प्लस का नौ एकम नौ, नौ तीन सत्ताईस डी बराबर ग्यारह ए प्लस का नौ नौ दो ग्यारह के एक हासिल लगा एक तीन सौ उन्नीस डी। अब यहाँ से घटाते हैं तो बीस ए बराबर हो गया नौ से नौ गया जीरो यानी कि चालीस का डी, और तो ए अपॉन डी दो बटे एक आ गया। ये वैल्यू इसमें पुट कर दो, यानी कि ए बराबर टू एक्स रखेंगे यानी कि फोर एक्स हो गया, ये फाइव एक्स हो गया बराबर अठारह हो गया, यानी कि पाँच चार नौ एक्स बराबर अठारह हो गया, तो एक्स बराबर दो आ गया, यानी कि ए बराबर यानी कि फर्स्ट नंबर चार रहा होगा, डी बराबर दो रहा होगा। समझ गए? यानी कि इसको अगर हम चाहते तो हिट एंड ट्रायल से भी, यानी कि इसमें हम हिट एंड ट्रायल भी लगा सकते थे, लेकिन इतना वहाँ पेपर में सोचने का टाइम नहीं मिलता। अब देखो पंद्रह पदों का, पंद्रह पदों का योग करते तो एन बाई टू यानी कि पंद्रह बटे दो, फार्मूला ये लिखा हुआ है पंद्रह बटे दो। पहला नंबर आपको पता लग गया यानी कि चार दूनी आठ हो जाएगा, टू ए लिखा है ना, चार दूनी आठ हो गया, प्लस का एन माइनस वन यानी कि पंद्रह से एक जाएगा तो चौदह हो जाएगा, गुणे डी हो जाएगा यानी कि दो हो जाएगा। समझ गए होगे बात को। तो चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस और आठ छत्तीस हो गया, यहाँ से काटेंगे तो अठारह हो जाएगा, फिर अठारह पंजे नब्बे हो गया, अठारह एकम अठारह और नौ सत्ताईस हो गया, दो सौ सत्तर आंसर आ गया। ठीक है, अगला सवाल करते हैं। अब यहाँ से देखो ये दो समीकरण तुमको दिए गए थे, इनका ग्राफ का प्रतिच्छेद बिंदु होगा निम्न में से किस समीकरण के ग्राफ पर स्थित होगा। अब यहाँ से क्या करना होगा, हमें वैल्यू निकालनी पड़ेगी एक्स और वाई की, फिर उसके बाद इसमें पुट करना पड़ेगा। तो भैया करते हैं one four seven x minus का टू थ्री वन वाई बराबर फाइव टू फाइव हो गया। फिर यहाँ से करेंगे सेवेंटी सेवन एक्स माइनस का फोर्टी नाइन वाई बराबर हो गया टू जीरो थ्री। समझ गए होगे बात को। तो सवाल में दम है, बिल्कुल है भैया। यहाँ से देखो इसको लिखते तो सात गुणे सात, इसको लिखते तो देखो सात या इक्कीस दो बचा, फिर सात या इक्कीस हो गया, यानी कि सात तो दोनों में मिल रहा है, लेकिन इसमें एक्स्ट्रा तैंतीस मिल रहा है, इसमें सात मिल रहा है, यानी कि इसमें पूरे में सात का गुणा कर दिया जाए, इसमें पूरे में तैंतीस का गुणा कर दिया, ये तो बहुत लंबा पड़ेगा। यानी कि इसमें अगर करते तो सात दूनी चौदह हो गया, सात एकम सात हो गया, गुणे सात करेंगे, यहाँ से देखो ग्यारह सत्ते सतहत्तर हो गया, यानी कि ये वाला इजी पड़ रहा ना, क्योंकि इक्कीस का टेबल याद होगा, तैंतीस का टेबल बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, हमने फर्स्ट वाले की तरह हमको सॉल्व करना है, यानी कि इसको यहाँ से हटा दें। तो ये चीज़ें भी होती हैं भैया, आप समझ लो बात को। थोड़ा सा मेहनत तो है भाई, पेपर वाकई में काफ़ी अच्छा बना था। यानी कि इसमें पूरे में, इसमें पूरे में कितने का गुणा, ग्यारह का गुणा, इसमें पूरे में इक्कीस का गुणा करते हैं। समझ गए होगे बात को। तो देखो पहली इक्वेशन गुणा करके लिखते हैं तो सात हो गया, सात चार ग्यारह की एक हो गया, हासिल लगा एक हो गया, चार एक पाँच एक छः हो गया, ये हो गया, यानी कि एक्स माइनस का यहाँ से करेंगे तो ये वन हो गया, तीन एक चार, तीन दो पाँच, ये दो बाई हो गया।
फिर पाँच पाँच दो सात हो गया, फिर पाँच दो सात हो गया, पाँच हो गया। फिर इक्कीस का करेंगे तो इक्कीस सत्ते एक सौ सैंतालीस होता है, क्योंकि ये यहाँ पर भी लिखा है और याद भी है, तो एक सौ सैंतालीस की सात हो गया। यानी कि यहाँ से तो गुणा करने का मतलब नहीं है, क्योंकि एक्स को तो हम बराबर ही कर रहे हैं तो सेम आना है, तो गुणा क्यों कर रहे हैं, बेवकूफ़ थोड़ी ना बनना है। अब यहाँ से करेंगे तो देखो एक सौ वन एट्टी नाइन हो जाएगा इक्कीस ने में, यानी कि नौ हो गया, यहाँ से लगा अठारह हो गया, इक्कीस चौक चौरासी हो गया, चौरासी और अठारह आठ चार बारह के दो, यहाँ से लगा एक नौ एक दस हो गया, एक सौ दो हो गया। ठीक है, यहाँ से ये बाई हो गया, इक्कीस तिया तिरसठ हो गया, इक्कीस दूनी बयालीस हो गया। बात समझ गए। सवाल अच्छा था, सवाल अच्छा मतलब कैलकुलेशन अच्छी करनी पड़ेगी तभी आप यहाँ से कर पाएंगे, नहीं तो फिर क्या मुंह देखते रहना बस, इसके अलावा थोड़े ना कुछ बचता है। क्योंकि ऐसा सवाल इस तरीके के पूछना मुझे नहीं लगता है कि एसएससी में ठीक है, ये इंडिकेशन कुछ गड़बड़ दिख रहे हैं मुझे। अब यहाँ से देखो, वो भी दिल्ली पुलिस के पेपर में ऐसा पूछ रहे, सीजीएल में पूछते चलो ठीक भी है। घटाएंगे तो ग्यारह से नौ गया दो हो गया, तीन से दो गया एक हो गया, अब यहाँ से पाँच बचा, दो से एक गया एक बचा, वो भी माइनस का बराबर। यहाँ से घटाएंगे तो पाँच से तीन गया दो, सात से छः गया एक बचा, सात से दो गया पाँच बचा, पाँच से चार गया एक बचा, यानी कि यहाँ से देखो बाई बराबर कितना आ गया, माइनस का वन आ गया। समझ गए होगे वैल्यू बात। तो यहाँ से देखो इसमें अगर पुट कर दें तो one four seven x minus minus plus हो जाएगा टू थ्री वन बराबर फाइव टू फाइव हो गया। यहाँ से अगर हम घटाते हैं तो पाँच से एक गया चार हो गया, बारह से तीन गया नौ हो गया, चार से दो गया दो हो गया, एक्स बराबर आ जाएगा two nine four upon one four seven, यानी कि यहाँ से दो सत्ते चौदह, दो चौकू आठ एक नौ, यानी कि एक्स बराबर कितना आ गया, दो आ गया। यानी कि अब ये जो पॉइंट आए हैं एक्स बराबर दो वाई बराबर वन, ये रखने पर ये वाले जो है ना, ये आपके समीकरण ये संतुष्ट होने चाहिए थे। तो देखो इसमें रखते चार दूनी आठ, आठ से पाँच घटाना पड़ता नहीं होगा। यहाँ से देखो पाँच दूनी दस और दस और चार कितना हो जाता चौदह, ये भी नहीं होगा। फिर यहाँ से रखते नौ दूनी अठारह, अठारह और यहाँ देखो माइनस माइनस प्लस अठारह पाँच तेईस हो जाता, आंसर आ गया। समझ गए? ओके, अच्छा सवाल था, कैलकुलेटिव था। अगला सवाल करते हैं। दो सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त जिनके केंद्र आठ सेंटीमीटर की दूरी पर हैं कि अनुप्रस्थ उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की लंबाई क्या होगी। देखो सेम फार्मूले का सेम सवाल आ गया, यानी कि अगर अनुप्रस्थ उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की हम अगर लंबाई का फार्मूला लिखें तो under root D square minus का आर वन प्लस का are to का होल स्क्वायर होता है। तो डी स्क्वायर कितना हो जाएगा, अट्ठू अट्ठू चौंसठ हो जाएगा, माइनस का R one plus R two कितना हो जाएगा, पाँच दो सात सत्तू सत्तू उनचास हो गया। यहाँ से घटाएंगे चौदह से नौ गया पाँच बचा, फिर यहाँ पाँच से चार गया एक बचा, यानी कि अंडर रूट पंद्रह आंसर आ गया। अगला सवाल ये देखो, ये भी आसान सवाल था, अगर फार्मूले याद होंगे तो आप लोग ये अच्छे से कर लेंगे। तो देखो इसमें cos C minus cos D का लगाएंगे तो माइनस बाहर आ जाएगा। यहाँ से देखो क्या हो जाएगा, चार दो छः, छः बटे दो हो जाएगा, यानी कि साइन थ्री एक्स।
और साइन एक्स हो जाएगा, और टू और ध्यान रखना नहीं तो वो भूल जाओ, ठीक है। तो यहाँ से साइन थ्री एक्स का फार्मूला भी याद होगा, नहीं याद है फिर क्या भाई, फिर तो आप मतलब चले गए, यानी कि इसकी वैल्यू पहले रखते हैं तो गुणे करेंगे दो बटे पाँच। फिर ये तो भाई देखो आपको याद होना चाहिए था, अगर ये नहीं याद होगा तो फिर कैसे काम चलेगा बताओ। फोर साइन क्यू थीटा, ये याद कर लो भाई, ये याद नहीं करोगे तब तो फिर किसी काम के नहीं रह जाओगे आप लोग। साइन एक्स मतलब दो बटे पाँच माइनस का चार, दो दूनी चार दूनी आठ हो गया, पचम पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस हो गया, यानी कि यहाँ पर भी पच्चीस का गुणा कर दो तो पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस दूनी पचास हो गया ना, पचास गुणे तीन करेंगे पाँच तीन पंद्रह, डेढ़ सौ, आठ चौक बत्तीस हो गया, यानी कि यहाँ से करेंगे तो डिफरेंस करना पड़ेगा, दस से दो गया आठ हो गया, चार से तीन गया एक हो गया, एक सौ अठारह बटे एक सौ पच्चीस, और यहाँ हो जाएगा चार, वो भी किसका माइनस का आ रहा है, तो यहाँ से करेंगे चार अट्ठे बत्तीस, पाँच और लिखो, चार अट्ठे बत्तीस हो गया, फिर ग्यारह चौक चवालीस, चवालीस और तीन कितना हो गया सैंतालीस, फिर यहाँ से देखो इससे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस लिख सकते थे, ये पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस, वो भी किसका माइनस का आंसर आ गया, ठीक है। फार्मूले याद कर लो, फार्मूले याद होंगे तो आप बहुत कुछ करके जाएंगे ट्रिग्नोमेट्री में। ये देखो कुछ तो सरल मिलना चाहिए था ना। दिए गए आलेख का संदर्भ लेकर बताइए कि छात्रों द्वारा प्राप्त औसत अंक क्या है। तो देखो ऑब्जर्वेशन, थोड़ी सी ऑब्जर्वेशन कर लो। ऑप्शन देखो किसके पास है, सब अस्सी के पास है, यहाँ से अस्सी मान लो एवरेज। एवरेज अगर हमने अस्सी मान लिया तो अस्सी से ये कितना ज़्यादा है, प्लस का नौ, ये कितना ज़्यादा है, प्लस का बारह ज़्यादा है, ये कितना कम है, माइनस का दो, ये कितना कम है, दस से छः गया चार हो गया और सात से पाँच गया दो हो गया, यानी कि चौबीस कम हो गया। ये कितना ज़्यादा है, प्लस का पाँच ज़्यादा है। समझ गए बात को, यानी कि यहाँ से बारह और नौ इक्कीस हो गया। यहाँ से करेंगे तो देखो पच्चीस और पच्चीस चौबीस तो छब्बीस करो, माइनस का है प्लस का पाँच और ले लो, छब्बीस से पाँच जाएगा इक्कीस बचेगा, वो भी माइनस का, ये तो कैंसिल आउट, यानी कि जो हमने अस्सी माना है वो एकदम सही माना, ठीक है। बाकी सबको जोड़ के भाग कर लेना, वो भी आसान तरीका है। चलिए फिर सत्ताईस अक्टूबर की शिफ्ट वन कंप्लीट हो गई है और बताइएगा कि कैसा पेपर था। मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा पेपर था, मतलब तीन क्वेश्चन बहुत अच्छे लेवल के थे, तीन से चार क्वेश्चन होंगे मेरे हिसाब से, उनको नोट डाउन करते चलना। सीजीएल मेंस में कुछ नहीं कह सकते कि क्या आ जाए। और हाँ, इंग्लिश का याद रखना मेंस में भाई, इंग्लिश और जीएस तुम्हारी क्या होगी, ये मतलब क्वेश्चन इतने कम है, अगर इजी आ गई तो आप लोग एक घंटे का टाइम दिया गया था, आप तीस मिनट में करके बैठ जाओ, क्योंकि जीएस में क्या है आपको पता है आंसर, हाँ ना ख़त्म करो, समझ रहे भाई। इंग्लिश में भी वही होता है भाई, इंग्लिश में तो वही चीज़ करते हो तो इसके भी साथ वही होता है। तो ये चीज़ याद रखना, इंग्लिश में रीडिंग पोर्शन बहुत अच्छे लेवल को होगा, पैरा जंबल अच्छे लेवल को होंगे, क्लोज टेस्ट अच्छे लेवल को होंगे, पैसेज आपका अच्छे लेवल को होगा, पी क्यू आर एस जो पैरा जंबल आपको बताया सब अच्छे लेवल का होगा। यानी कि जो पढ़ोगे ना तो टाइम लगेगा और स्क्रीन में काफ़ी लंबी लंबी रीडिंग करने का आप फोकस करो इंग्लिश माध्यम करके जो है ना अपना आजकल काफ़ी ट्रेंड कर रहा है, तो वो उनके एप्लीकेशन में रीडिंग भी करवाते हैं, वो वहीं पर दे देते हैं पूरा एकदम सीधा स्क्रॉल करते जाओ, ऊपर बढ़ते जाओ, और साइड में राइट बार जब पैसेज खोलने के बाद देखोगे राइट बार पे उसमें वोकैब उसकी सारी कठिन दी रहती है, तो आप अच्छे से उसका रिवीजन कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।